देखिए फंक्शन नहीं मैपिंग नाम तो अजीब लग रहा है भूट टाइप का लग रहा है एलेवन्थ क्लास में तो बहुत कंसेट था हलका भूलका डोमिनों को बारे में बता है लेकि हमने रिलेशन पढ़ा है रिलेशन में हमने बता है कि एक सेट ए है मान लिया एक एलेमेंट का एक एलेमेंट में ही हो सकता है आपस में ही एक परिवार के लोग आपस में रिस्दार हो सकते हैं तो माल है एक एलेमेंट ऐसे है और बी की एलेमेंट कुछ भी हो सकते है तो वन का रिलेशन एसे भी हो सकता है वन का रिलेशन बी से हो सकता है वन का सी से हो स यह सब domain नहीं है, relation में एक, अगर relation A से B के भीके बीच में है, relation A से B के बीच में है, तो जो element, उसका, 2 का भी relation A से हो, 2 का भी B से हो, तो 1 और 2 दोनों क्या होंगी, domain, तो अगर हमसे कहा जाए कि domain of R, R का domain, तो आप कहेंगे 1 और 2 होंगी, और इसके वो element, जो इसके रिस्तदार है, relative है, वो range कहलाता है, यहाँ code domain का कोई लफ़डा नहीं है, range से, कह सकते हो code domain, सभी element code domain है, ठीक है, कह सकते हो, लेकिन फिलहाल, function में, relation में आपको केवल, domain और range से मतलब है, तो अगर हमको range of r निकालना हो, range of r, तो उसके जो element आपके, जो के रिस्तदार हैं, वो range कहलाते हैं, ठीक है, function भी एक प्रकार का relation है, लेकिन function is a special type of relation आप कह सकते हैं, यानि कि एक प्रकार से कुछ particular condition को fulfill करता है function, तो वो function कहलाता है, वही relation, function कहलाता है, जरा समझने की कोसिज करिए, यानि अगर हमसे कहा जाए, कि what is function, तो आप कहेंगे, function is a special type of relation, या relation fulfilling some conditions, some particular conditions, रिलेशन जो कुछ particular conditions को fulfill कर देता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, function कहते हैं, अब जरा समझेगा, function, हमने का suppose A से B के बीच में एक relation है, और relation भी कुछ particular conditions को fulfill करता है, एक particular relation है, उसका नाम क्या दिया गया, function, तो कहेंगे, f such that A to B is a function, ठीक है, तो परले समझ लेते हैं कि क्या क्या conditions fulfill होना चाहिए, तो हमने पढ़ा है, कि जैसे ये set A है, और ये set B है, A के element है 1, 2, 3, और B के element है, A, B, C, D, पूलो यह example याद है क्या, वो पहले 1, 2, 3 लिया था 1, 2, 3 लिया आओ, कुछ भी आप 3, 4, 5 ले लो, कोई दिक्कत नहीं, P, Q, R, S ले लो, ठीक है, अगर, हम मालने, x to y कर दें इसको, तो आद देखने में अच्छा लगए कर लिखने में ठीक लगए, x to y कर दें, तो इसको लिखेंगे, y is the function of x, ये लिखा जाता है, y is the function of x, तो x किसका element है, x actually इसके element है, और y किसका element है, y इसका element है, यानि x यहां रखोगे, और जो result मिलेगा वो किसका element होगा, y का होगा, ठीक है, अब मालिया 1 का relation a के साथ है, तो लिखा क्या जाएगा, f1 is equal to a, ऐसा लिखा जाएगा, f1 is equal to a, ठीक है, इसका दूसरी language है, कि a is the image of one, a is image of one, a one की image है, अगर मैं image माल लेता हूँ, तो मैं अपने आप एक compare, एक दिमाग में लगाता हूँ, कि image है, तो यहां एक सीसा रखा होगा, सीसा रखा नहीं है, जवस्ती रखना देना, सीसा डूरते रहूं, ठीक है, तो एक element, एक व्यक्ति सीसे में अपनी द दे सकता, यानि कि one का एक function भी नहीं हो सकता, तो relation हो सकता है, तो relation यह कह रहा था, कि इसके एक element के दो image हो सकते हैं, तीन image हो सकते हैं, लेकि function क्या कहता है, कि domain के हर element की image distinct होनी चाहिए, यहां पहली condition यहां क्या हो गई, कि every element of domain, अभी domain को बारे में बात करेंगे, every element of domain, have distinct image, distinct image, in co-domain, समझे हैं कि इसकी co-domain में distinct image होनी चाहिए, पहले इस condition समझेगा, अगर one की image भी हो साती है, तो वो function नहीं है, कामी खतम, बोले function नहीं है, तो किस type का वो function है, अरे function हैं नहीं, तो type का हैं का function हो जाएगा, type don't drive, दो element एक साथ देख सकते हैं, दो element एक ही सिसे में देख सकते हैं, दो the element की, एक image हो सकती है, लकिन एक element की दो image नहीं हो सकती है, दूसरी बात, domain की हर एक element की image होनी चाहिए, तो पहले हमने, मताब दूसरी बात, अब आप कहेंगे every element लिखी दिया आपने, त्टीक है, मताब वो दूसरी चाहिए, यह statement यह clear नहीं करता है कि हर element का होगा हमने का हर एक element का अलग-अलग image होनी चाहिए इसे ये clear नहीं होगा कि उसका image होगा ही ये कहा गया कि दो image नहीं हो सकती ठीक है तो आप लिखेंगे every element या all the elements all the elements of co domain क्या लिख रहा हूँ, domain of the domain will have the image, will have its distinct image distinct image अब ये तो clear कर रहा ना कि domain का हर एक element कि नहीं कोई element छूटे ना वहाँ छूट सकता है यहाँ पर छूट सकता है तो ये पहली condition ही है बस दो ही conditions यहाँ पर function की है कि अगर x से y के बीच में एक relation है relation कुछ particular conditions को follow करता है तो उसी relation का नाम हम क्या रखते है function रखते है तो function अगर है x से y में तो x के सभी element को domain कहते है इसको बाद में लिखते हैं तो कहा गया कि domain के हर एक element की distinct image होनी चाहिए और domain का हर एक element की image होनी चाहिए मतलब कोई element इसमें छोटना ने चाहिए इसको generally example के दौर पर note कर लीजे देखें अब यहाँ पर एक word आता है domain light आ गई होगी domain of function domain of function क्या होता देखें द्यान से अगर हम मालें कि if f such that x to y be a function be a function such that y is equal to fx अगर y is equal to fx होगा तो आप समझ जाएंगे x किसका element इस x का domain का y किसका element co domain का तो x के सभी element क्या कलाते हैं यह capital y लिखिएगा x के सभी element कहलाते हैं domain ठीक है तो आप लिखेंगे domain इसी एक साथ दूसरी heading क्या लिखिए आएगी co domain इतने ठीक है तो आप लिखेंगे all the elements of x all the elements of x are known as domain known as domain of function domain of function यह function के domain कहलाते हैं इसको domain of function को कहीं कहीं पर df लिखा रहता है domain of function तो domain of function किसके एकल हो जाएगा actually में x के एकल हो जाएगा अब आप कहेंगे ईसके देखा जाएगा जाएगा उसमें भी यही definition थी अगर मेर relation की बात करूँ तो relation की definition भी यही थी यह तो नहीं थी actually में relation में वो element लिये जाते हैं जो उस उस वाले element के relative हो और यहां सभी होते है relative इसलिए पूरा सट लिया जाता है वस यह अंतर है अच्छा दूसरी बात y के सभी element क्या कलाते है co-domain all the elements of all the elements की बात हो रही है वो चाहे उसके relative हो चाहे हो ना हो function बना रहे हो या ना बना रहे हो है अगर यहां domain की बात करें इस example में तो domain क्या आपको कहलाएगा one two three all the elements of y of y are known as are known as co-domain इसको हम co-domain कहलाते है इसको co-domain कहते हैं ठीक है तो इसको co-domain अगर हम निकाले co-domain तो क्या होगा a b c d अगर यहां example लेने तो क्या आएगा a b c d इसका co-domain होगा ठीक है इसमें एक और word आएगा इसी में बढ़ा देते है range अब यह ना पढ़ना domain upon co-domain upon range लिखा हुआ है तीन definitions है ठीक है अब देखिए range क्या होती है co-domain की वह element जो domain के element के image है those elements of co-domain those elements of co-domain which are images which which are image images of the elements of domain elements of domain are known as known as range इसको range कहते हैं क्या जरूरी है कि co-domain के सभी elements उसके image हों तो यानि की हम कह सकते हैं कि range range of function लिख दे आर एफ लिख सकते हैं अब पूरा definition लिखो आर एफ न सब्सक्राइब आ तो range लिख दो ना तो range यहां पर क्या है एबी है यानि अगर हम यह कहना चाहें तो हम कहेंगे range of function is the subset of code domain यह इसका subset होता है ठीक है यह इसलिए लगा दिया कि इक्वाल भी हो सकता है subset में equality का साइन भी आ पर हो सकता है ठीक है तो यह आपका function क्या होता है function की domain क्या होती है function की code domain क्या होती है कि function का code domain क्या होता है function की code domain क्या होता है कि function का code domain क्या होता है की का can decide लड़किया की लिख दे function की code domain लड़के लिख दे function का code domain हमारे teacher थे जब वो पढ़ाना होता था जब ऐसा कुछ होता था कि का लिखे के की लिखे वोह लड़के लिखें का लड़कियाں लिखें की बूड़े लिखें का की अब बूदहू लिखें का का ऐसा थोड़ी होता है टीक है जैसे था नहीं कि गाह। आ एक में लोगों को Bugap prank टॉस को पढ़ायगी एक पढ़ हो ऑप्ढ़ कां पढ़ रहा था तो सामने वारे टीचर उसको दो गंटा पारे पुले काका अगर हम काप पढ़े ले तो काका हम पढ़ी तना हम काप पढ़े नहीं पारे है और हमार रहो कभी-कभी real valued function कहलाता है कभी-कभी एक word आएगा real valued function उसमें confuse मत होईएगा valued function real valued function का मतलब होता है कि जो function है ना वो real number to real number है यानि domain के element भी real number है और co-domain के element भी real number है और real number की पहचान हमको बच्पन से आती है कि भाहिया root के अंदर negative ना आए और चाहे जो आजाए 1, 2, 3, 4, under root 2, 1 upon 2, 0 कुछ भी आजाए सब real valued function है ठीक है तो domain समझ में आ गया range समझ में आ गया अब इनों पहली में range domain की बात की है वो हम बात करेंगे पहले हम function के types बता दें ठीक है तब domain range की क्योंकि introduction part है तो पहले हम पहले हम पूरा types बताएंगे तब हम बात करेंगे अब देखे हम function के types के बात करने जा रहें साउधान बस types में ही सब कुछ लफड़ा है types of function types of function देखिए सबसे पहला यहाँ जो type होता है वो होता one one function one one देखो एक तो होता है question को पहँचानना एक होता है question को हम solve कैसे करें जैसे हमने बताया ना कि से youtube में देखरें जब खाना ममी सीखती है तो वो कहेंगे इसमे कुकुमबर लाओ गालिक चॉप करो अब पता चला तो ना तो कुकुमबर मिला ममी न गालिक मिला तो छॉप नहीं करना आता है चॉप करो बैढ़ कहीं बचपा दिन गालिक है न तो यह गार्लिक, चॉप करो, कुकुम्बर लाओ, उसी तरीके इसकी language है, मतला है कुछ नहीं है, खीरा है, पांच रूपर एक दूपी मिलत ने, कोई दिक्कत नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मजबूरी है कि वो गार्लिक, और चॉप, और कुकुम्बर, यह अनि पूडिकल डेफिनिशन होगी, यह उन्होंने कहा कि अगर F says that A to B, B11, इसको क्या कहेंगे, 11, चुकि एक इंजेक्शन एक को लगता है, तोड़के फेक दिया जाता है, इसलिए इसको इंजेक्टिव ही कहते है, इंजेक्शन भी कहते है, इंजेक्शन भी कहते है, इंजेक् इंजेक्शन मतलब है, F such that A to B, B of 1, 1, if, डोमेन के हर एक एलिमेंट की डिस्टिंक्ट इमेज होनी चाहिए, यानि आल दा एलिमेंट साफ डोमेन विल है, यूनिक इमेज का बात अलग होती है, कह सकते हैं, डिस्टिंक्ट इमेज कह सकते हैं, एक ही इमेज अगर 1 है, एक ही इमेज 2 नहीं है, तो A की एक यूनिक इमेज है, और B की इमेज 1 है, B की भी इमेज है, वो तो इमेज समझे के हमारी इमेज तुम, तुमारी इमेज, उनकी इमेज तुम, हम दब प्री के हम बात ही नहीं करेंगे, हम इमेज की बात करेंगे ना, ठीक है, वो मेरी दोस्त, प of all the elements, all the elements, किसके, of domain, will have, unique word याँ याँ यूज नहीं करेंगे भी या, unique का मतलब मेरे हिसाब से अलग हुज जाएगा, distinct image, distinct image, अपने देखा होगा ना, वो अमताब बिचन कोई पिचर थी उसमें, दमताब थे एक और तो दुहीर होता, दो की एक ही फ्रेंट सी, वो अपना बढ़ाई क्या करते थे, मेरी वाली, तुमारी भावी, तुमारी भावी, बावी एक कहे निकली, फिवा सेक्रिफाइस कौन करें, तो कुछ था आप ना, जो भी था, हमको याद नहीं है, हम तो, हम तो वहाँ पर, ने मैं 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 म फिजिक्स देखता हूँ, कि वहाँ पर, कहाँ पर हमारे में, उस महत में एक्जामपल फिट हो पाएगा, मैं एक्जामपल फिट करता हूपना, अब सुनिए, अब ये तो, इससे डेफिनिशन किलिर हो गई ना, अब समझने की कोसिस करो, हम इसको मैथमेटिकली कैसे लगा अब बताओ, डोमेन के हर एक एलिमेंट की डिस्टिंक्ट इमिज है गी नहीं है, तो ये वन वन है, तो ये तो हमने एरो डाइग्राम से पहचान लिया, अब मैथमेटिकली कैसे पहचाने, देखो ध्यान से, हमने क्या किया, यहाँ पर दो एलिमेंट लिये, एक्सवन और मतब मैथमेटिकली उसको लगाने का तरीका क्या हो गया, हमने मान लिया, कि एक्सवन और एक्सटू किसको बिलांग कर रहा है, एको, और हमने कहा, कि इन दोनों की इमेंज सेम है, यहाँ एक्सवन इस इक्वल टू, एक्सटू, अब बताओ, अगर एक्सवन की इमेज भी एक्सटू के इमेज भी है, तो क्या यह वन वन होगा, नहीं होगा, बाद में हमने सिध्ध कर दिया, कि भाईया, एक्सवन एक्सटू भी सेम है, यह दो लोग नहीं थे, और उनको तुम देख रहते न, वो एक्सवाज पर आई थे, सर में बाल थे उनके, इस हमें नहीं है कभी कभी हम पुराणी अपनी फोटो लगाते हैं तो लोग कहिंगे तो बाल वाल वाला हम अपने हिसाफ से लेंगे लिए ना अब हमां की फसाने के लिए यहां पर नहीं यूज़ आ रहें हम समझाने के लिए समझा रहें तो उसको कैसे बताए जाता है, कि वो देखो, मंदिर दिख रहा है, दिख रहा है, इधर से जाओगे, वो हमिल जाएगा, आगे तुम जहनों अपना, अब हार एक रोड पे जब रोड रा रहा है, इसे मंदिर है, अचा इधर मुड़ना है, अपने आप मुड़ो, यह कैने क् नहीं बताएंगे, पहले एक एक ग्जांपल समझते हैं, ठीक है, हमने कहा, कि f such that r to r, एक real valued function है, यानि domain के element भी real, co-domain के element भी real, such that fx is equal to x plus 3, 2x plus 3, for all x belongs to a, real number, real number, तो prove that it is 1, 1, आप 1, 1 मालो, अब जब जब समझे की कोशी करो, अगर मैं fx is equal to x plus 3 लिख रहा हूँ, तो यह x किसका element है, domain का, और यह result किसका element है, देखो, यह real value किसका है, यह x किसका element है, domain का, और यह result किसका है, co-domain का, भी y ब्राबर fx होता है, तो एक तरीक है यह y है, ठीक, आप ज़रा समझे, वन-वन का तरीका क्या होता है, या तो x की value हम बहुत सारी रखें, और y की value निकालें, फिर कहेंगे x के अलग-अलग value पे y अलग-अलग मिल रहा है, तो आपने 50 value रखी, आपने proof कर दिया 50 value दिखा दी, क्योंकि आपको एक ही question आता था, और कोशन आता था, ने 3 घंटे करे हैं, तो को mathematically कैसे प्रूब करेंगे, let x1, x2 belongs to real domain, चुकि दो real है ना, इसलिए हमको क्या लिखना पड़ेगा, domain, कैसे हमने किया, such that fx1 is equal to fx2, हमने कहें दोनों same है, और जबकि कहा है कि दो element के इमें same नहीं हो सकते, ठीक हमने इसको contrary method, contradiction method आपने पढ़ा होगा, जैसे 9th, 10th में एक question आता, root 2 is irrational या rational, तो आप उसको irrational प्रूब करना होता है, आप उसको क्या मानते है, rational, और बाद में एक logic आ जाती है, logically प्रूफ हो जाता है, कि वो irrational है, तो हमने दोनों के image same कर दी, इसका मतलब क्या होता, अगर fx1 यहां निकालोगे, तो यह क्या निकले कि जो यहां से दो element x1, x2 मान रहे थे, और उनकी image same मान रहे थे ना, वो भाईसाब दो element नहीं थे, तो क्यों यो तो set है, यह तो set होते है, और set में element का repetition का कोई मतलब नहीं होता, वो एक ही थे, वो क्योल सजे रहे हैं, वो ही यहां जो लिल्ली गोडी चला उत रहे हैं पहल जब equal कर दोगे तो अपने आप वो तो equal आनी है, मैं दो example लाओ लेता हूँ, और एक बाचपे जी, q वाले भस रहे हैं, q वाला, q वाला, पता ही कों सब बता रहे हैं, वाला, देखो, एक और example लेता हूँ, आप कहेंगी भाई, इस प्रकार से अगर आप equal to कर देंगे, तो x x1 is equal to fx2 करोगे, तो x1 square is equal to x2 square, तो x1 is equal to plus minus x2 आएगा ना, नहीं आएगा, यानि अगर मैं domain का 1 लेता हूँ, तो 1 की image 1 होगी, और domain का minus 1 लेता हूँ, तो minus की image भी, क्यो minus 1 का square 1 ही आना है, तो आप क्या देख रहे हैं, कि भाई, दोनों की image तो same है, लेकिन दोनों element same, नह ही है, अलग-अलग element है, तो ऐसा नहीं कि equal to करने से काम ही चल जाएगा, अब उन्होंने का cube वाला ले लो, तो मैं इसमें that cube root ले लूँगा, लेकिन अगर मैं आपको confusion हो रहा हो, तो मैं उसको मैं solve करने की कोशिच कर रहा हूँ साउधान, देखे जैसे एक जामपल एक और कि भाया, fx बराबर x cube लेके बताओ, बात पर जी बहुत बड़े तुम तोफ हो, तो मैं बताता हूँ, देखो, x1, x2 क्या है, real number, fx1 is equal to, fx2, तो x1 cube is equal to, x2 cube, तो आप diet cube root ले लिजे, तो x1 is equal to x2, आप कहें हम cube root तो नहीं लेना चाहते, हम factor करना चाहते, करो factor, इसको इ is equal to 0, बैसे diet आप cube root लेकर के, x1 is equal to, x2 prove कर देंगे, अब आप को पुरा बताए दे रहे हैं, अब आप factorize कर दो आप, aq minus b cube, तो यह करो, क्या आएगा, x1 minus x2 आएगा, और दूसरा आएगा, x1 square plus x2 square plus x1 x2 आएगा, सही कहरो, मैं नहीं कहरा हूँ, तो दो factor हो गए, या त तो हमने इसको 0 कर दिया, हमने का, x1 minus x2 बराबर 0, तो x1 की value क्या आगई, x2, आप कहेंगे, ये भी तो हो सकता है, ये दोनों 0 नहों, ये 0 हो सकता है, नहीं हो सकता है, आप तो जोस्ति अप लिख दियो, तो मैं इसको 0 करके देखता हूँ, क्या लफ़डा आ रहा है, तो म x1 में भी है, और x2 में भी है, अगर मैं x1 को quadratic मान करके, यहां से x1 की value निकालता हूँ, तो एक तो x2 के term में आएगी, और x2 गुसा जाएगा, कि कोई x1 तो है रिस्तेदार हैं, बाज पर ही हैं, सुकला भी दो सकते हैं, तो आप x2 को quadratic मान के लगाओगे, तो x1 गुसा जा upon x2 plus 1 ब्रावर 0 आएगा, अगर मैं x2 इसका डिवाइड कर दूँ, और मैं x1 upon x2 को कुछ मान लेता हूँ, मैं x1 upon x2 को मान लेता हूँ, a मान लेता हूँ, कहीं t माने हैं, a मान लेता है, t थोड़ा लगता है, differentiation का रिस्तेदार है, तेखो differentiation में t है, u है, v, वहां माना जाता है, और इधर जो है, जैसोंने कहीं पर singh, wing ऐसे लिखे जाते हैं, singh के नाम देखो, प्रताप लगा होता है, singh लगा होता है, हम लोगों में क्या लगा होता है, ठीक है, अब वहला की बात कोई mix नाम लिख दे, प्रताप, प्रकास, singh, khan, प्रताप जी हमें, कुछ दिन बात ऐसा रखना पड़ेगा, कि किसी इलाके से गुजरोगे, क्योंकि ऐसा माहौल जो बन रहा है, उस माहौल में दिक्कत होगी, हम तुमका पाई तु काट डाली, तुमका पाई तु काट डालो, पता जला सब निकली नहीं पारे, रखो यह तो यह a² प्लस a प्लस 1 ब्राबर 0 है, बैस अब यह quadratic equation हो गई, तो हमें किसकी याद आ रही है, धराचार की, तो a is equal to क्या होगा, minus b, plus minus under root b, square minus 4 c upon 2a, यह negative rr root के अंदर, तो यह value imaginary मिलेगी ना, तो यह condition possibility, नहीं है, तो यह 0 होने की possibility नहीं है, तो simple साथ यह value possibility है, तो हम बह सब्सक्राइब करोंगे, तो यह आपका हो गया, अन्टू function, function क्या होता है, और अन्टू function क्या होता है, कल अन्टू के बाद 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 आंटी और रवाएंगी, अन्टी, मामा, ना, सब बात की जाएगी, ठीक, ओके,